जातियों के आंकड़े इनको बहुत अच्छे से याद होते हैं कि गुर्जर समाजों की क्या वोट की संख्या है, ब्राह्मण समाज की वोट संख्या क्या है, मीणा वोट की क्या है। मैंने तो आज तक, मुझे आज 20 दिन हो गए हैं अपना नामांकन भरे हुए, आज तक मेरे नज़रिए में कभी ये नहीं आया कि जातिकरण समीकरण के हिसाब से मैं अपनी रणनीति बनाऊं। कि इस बार नेता ऐसा नहीं लग रहा है जिससे बात करने में डर लगे, जो बड़ी बड़ी गाड़ियों के रौले में आए और उसके पास सिर्फ माला टांगने के लिए तो वो मुंह आगे करे, बट बात सुनने के लिए वो हमें ही थप्पड़ मार के चला जाए। तो इस बार उनको ये नेता ऐसा लग रहा है कि अच्छा, बड़ों को लग रहा है ये हमारा बेटा है, युवाओं को लग रहा है ये हमारा दोस्त है, युवतियों को लग रहा है अच्छा ये मेरा भाई है।
अपने आप।
बिल्कुल 1.5 करोड़ अपने आप में मायने रखता है, पर जैसे एक टमाटर की मैं यहाँ चटनी की फैक्ट्री लगाना चाहता हूँ, जिससे सभी किसानों को MSP जैसी व्यवस्था 10-10 लाख रुपए सालाना हर ग्रामीण परिवार की आय हो जाएगी। पर इस फैक्ट्री की लागत 2 करोड़ नहीं है, इस फैक्ट्री की लागत 100 करोड़ रुपए है। तो 100 करोड़ रुपए लाने के लिए जब एक विधायक यहाँ का दूसरे देश में जाता है तो सिर्फ माला टंगाने ना जाए, सिर्फ सम्मान प्राप्त करने ना जाए, उन देशों में वो निवेश भी लाए और उस निवेश को ऊपर ही ऊपर अपने पूंजीवाद तरीके से उद्योगपतियों में ना बांटे, समाजवादी पूंजीवाद लाए। उस पैसे को खेत खेत पे कुंडा बनाने में, सोलर पंप बनाने में, ड्रिप फंवारा लगाने में, मल्चिंग लगाने में, ऐसे पानी बिजली की व्यवस्थाओं में लगा के फिर यहाँ कारखाने लगाए, जिन कारखानों से यहाँ की दौसा की मेहनत को पूरे विश्व में पहचान मिले।
राजस्थान में एक बार फिर लोकतंत्र का महापर्व है और इस महापर्व की भागीदारी बनने के लिए जनता तैयार है, लेकिन इस राजनीतिक संग्राम को जीतने के लिए राजनीतिक दलों के जो प्रत्याशी है उन्होंने भी एटी जोड़ी का जोर लगा दिया है और जनता के बीच में वोट मांग रहे हैं। इस वोट मांगने की मुहिम में वे नए नए तरीके आजमा रहे हैं। कोई बैलगाड़ी पे घूम रहा है, कोई ट्रैक्टर पे घूम रहा है, कोई जनता के बीच में जाकर मेहनत कर रहा है। हमारे साथ निर्दलीय उम्मीदवार vipra goyal हैं, इनसे सीधी बात करेंगे। लोकतंत्र का महापर्व है, लेकिन ये महा जो संग्राम है दौसा में ज़्यादा दिखाई दे रहा है। भले ही दौसा राजस्थान में 7 सीटों के उपचुनाव है, लेकिन दौसा हॉट सीट है और उस हॉट सीट में आम की एंट्री हो गई।
ये बिल्कुल सही कि हॉट सीट में आम की एंट्री हो गई और ये कहानी शुरू हुई थी इस गांव से, जो इस विधानसभा में मैंने छारेड़ा पंचायत को विकसित किया कि चुनावी रण में उतरने से पहले राजधर्म निभाने का एक उदाहरण बनाकर आया कि आज उस हर खेत पर बारहमासी पानी की व्यवस्था है। और मुझे बीजेपी और कांग्रेस दोनों के नेताओं से ये शिकायत है कि आप लोगों ने इतने सालों से, आज़ादी के बाद इतने सालों से यहाँ राजकाज संभाला, पर आज तक एक भी गाँव विधानसभा में, एक भी गांव अगर भाजपा या कांग्रेस के कोई भी वरिष्ठ नेता, कोई भी क्षेत्रीय नेता अगर बता दें एक भी गांव जहां बारहमासी पानी की व्यवस्था हुई हो, बारहमासी बिजली की व्यवस्था हुई हो, या युवाओं के लिए क्षेत्रीय रोजगार, ठोस रोजगार की व्यवस्था हुई हो, तो मैं इस बात को मानूंगा कि इन्होंने क्षेत्र के लिए कुछ किया है। बट बड़े ही बेशर्मी और शर्म की बात है कि जब जब ये चुनावों को देखते हैं तो जाति समीकरण देखते हैं, जातियों के आंकड़े इनको बहुत अच्छे से याद होते हैं कि गुर्जर समाजों की क्या वोट की संख्या है, ब्राह्मण समाज की वोट संख्या क्या है, मीणा वोट की क्या है। मैंने तो आज तक, मुझे आज 20 दिन हो गए हैं अपना नामांकन भरे हुए, आज तक मेरे नज़रिए में कभी ये नहीं आया कि जातिकरण समीकरण के हिसाब से मैं अपनी रणनीति बनाऊं।
मैं बड़ा सरप्राइज रहा। हम लोग कॉलेज में पढ़ते थे, आईआईटी खड़गपुर से मैंने पढ़ाई किया, तो कॉलेज में बड़ी बड़ी किताबों में पढ़ते थे कि बहुत आदर्श रूप में ये लोग चुनकर आते हैं, पर हमें पता चला कि इनको जाति समीकरण के आंकड़े इतने कठोर याद हैं, इसका मतलब ये वैमनस्यता फैलाकर समाजों को बांटकर, जो अंग्रेज करते थे कि बांटकर राज करो, तो अंग्रेज तो देश को बांटते थे, ये लोग जातियों को बांटकर राज कर रहे हैं।
आप काफ़ी दिनों से फील्ड में हैं, लेकिन उससे पहले सवाल पूछूंगा, आपने अभी 3-4 बार नेता शब्द का उपयोग किया। नेता बड़े सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, आप जीन्स और टी शर्ट में प्रचार प्रसार करते हैं, लोग आप पूछते नहीं हैं कि आप नेता हैं कि कैसे?
लोग ये कह रहे हैं कि इस बार नेता ऐसा नहीं लग रहा है जिससे बात करने में डर लगे, जो बड़ी बड़ी गाड़ियों के रौले में आए और उसके पास सिर्फ माला टांगने के लिए तो वो मुंह आगे करे, बट बात सुनने के लिए वो हमें ही थप्पड़ मार के चला जाए। तो इस बार उनको ये नेता ऐसा लग रहा है कि अच्छा, बड़ों को लग रहा है ये हमारा बेटा है, युवाओं को लग रहा है ये हमारा दोस्त है, युवतियों को लग रहा है अच्छा ये मेरा भाई है। तो इस तरीके का जो सौहार्दपूर्ण जो एक सरलता उनको मुझ में दिख रही है, वो शायद मेरी वेशभूषा का प्रमाण है कि जब किसी ने अपने ऊपर के वस्त्र नहीं पहनकर देश को आज़ाद करा दिया था, तो आज मैं युवाओं की वेशभूषा पहनकर युवा शक्ति को एक जाति के रूप में देखता हूं कि जातियों को भूलकर हमें युवा शक्ति को जाति के रूप में देखना चाहिए। और मैं युवा भाइयों को कहूँगा कि इस बार वो लोग कितने भी जातियों की कस्में आपको चढ़ाएं, जातियों के अस्तित्व को खतरे में होते हुए दिखाएं, पर आप लोग उनसे पूछिए कि उन्होंने आपके लिए क्या किया, उन्होंने आपके अस्तित्व के लिए क्या किया। और जब वो उस बात का उत्तर तो नहीं दे पाएंगे तो आप बोलिए कि इस बार दौसा जातिगत राजनीति को छोड़कर पानी, बिजली, रोजगार की सरकार बनाने वाला है 13 नवंबर 13 तारीख को। और इस बार वो एक पढ़े लिखे अपने नौजवान भाई को, अपने नौजवान बेटे को इस दायित्व को संभालने के लिए भेजने वाला है।
अब क्या लगता है, क्योंकि दौसा में बड़े बड़े धुरंधर है राजनीति के, उन धुरंधरों के बीच में आप अपने मुद्दे पब्लिक तक पहुंचा पाएंगे?
बिल्कुल, ये प्रजातांत्रिक शक्ति है दौसा की जनता के पास कि मुद्दे अगर उनके पास हो तो वो अपना सही प्रतिनिधि चुन सकते हैं। बट मैंने जैसा कहा कि मेरे को कभी जाति समीकरण मैंने अपनी रणनीति नहीं बनाई। मैं आज जिस भी समाज में, जिस भी क्षेत्र में मिलता हूँ, सर्व समाज के लोग मुझे मुद्दे सुनकर मुझसे जुड़ रहे हैं। और मैं बहुत खुश हूँ कि पूरी दौसा विधानसभा में जहाँ मैं जाता हूँ वहाँ मुझे लोग जान रहे हैं। बहुत लोग कह रहे हैं कि इस बार त्रिकोणीय मानचित्रण बन गया है, त्रिकोणीय चुनाव अपने रूप ले चुका है और इस बार जीत दर्ज होने की संभावनाएं बहुत गुणात्मक रूप से इजाफे में बढ़ गई हैं। इन नेताओं ने बड़ी बड़ी बातें करते हैं, इनसे पत्रकार पूछते हैं कि भाई आपने किसानों के लिए क्या करना है, ये बोलते हैं हम बहुत कुछ करेंगे। किसानों के लिए क्या करना है, बोलते हैं बहुत कुछ करेंगे, पर क्या करेंगे इनको पता ही नहीं है। तो इन्होंने परिवारवाद की राजनीति और इन्होंने जातिगत राजनीति से दौसा को ये लोग बिल्कुल खा चुके हैं। आप समझिए, बड़ी ही बेशर्मी की बात है कि बारहमासी नदियां बहती थी। मेरे पापा की बुआएं यहाँ रथ बेलियों में आती थी, बाणगंगा नदी बारहमासी बहती थी। मेरे पैतृक गांव सिकराय में एक घूमना बांध था जो बाणगंगा नदी में मिलता था और बारहमासी बहता था। आज इन क्षेत्रों को इन्होंने अपने कर्मों के द्वारा, इन नेताओं ने अपने पिछले गत सरकारों ने अपने कर्मों के द्वारा सारी नदियां सुखा दी, सारे कुएं सुखा दिए, चारे की कमी की वजह से गाय भैंस कटने जा रही हैं। तो ये लोग अलग अलग जातियों को सिर्फ वोट देने वाले भैंस बकरी समझते हैं। ये लोग उसको अपनी जनता नहीं समझते, अपना दायित्व नहीं समझते कि हाँ इस काम को कैसे हम अपना दायित्व निभाएं। और इसी दायित्व को निभाने के लिए मैं अपना 1.5 करोड़ रुपए का नौकरी छोड़कर भारत सरकार में सलाहकार रहा, वो सारे अवसर छोड़कर मैं इस क्षेत्र में सेवा के लिए पधार चुका हूँ।
ये सेवा तो आप नौकरी के करते हुए भी कर सकते हैं। 1.5 करोड़ की आप बता रहे हैं कि 1.5 करोड़ की नौकरी छोड़ी है, तो ये सेवा तो तब भी हो जाती है। 1.5 करोड़ मायने रखता अपने आप।
बिल्कुल 1.5 करोड़ अपने आप में मायने रखता है, पर जैसे एक टमाटर की मैं यहाँ चटनी की फैक्ट्री लगाना चाहता हूँ जिससे सभी किसानों को MSP जैसी व्यवस्था 10-10 लाख रुपए सालाना हर ग्रामीण परिवार की आय हो जाएगी। पर इस फैक्ट्री की लागत 2 करोड़ नहीं है, इस फैक्ट्री की लागत 100 करोड़ रुपया है। तो 100 करोड़ रुपए लाने के लिए जब एक विधायक यहाँ का दूसरे देश में जाता है तो सिर्फ माला टंगाने ना जाए, सिर्फ सम्मान प्राप्त करने ना जाए, उन देशों में वो निवेश भी लाए और उस निवेश को ऊपर ही ऊपर अपने पूंजीवाद तरीके से उद्योगपतियों में ना बांटे, समाजवादी पूंजीवाद लाए। उस पैसे को खेत खेत पे कुंडा बनाने में, सोलर पंप बनाने में, ड्रिप फंवारा लगाने में, मल्चिंग लगाने में, ऐसे पानी बिजली की व्यवस्थाओं में लगा के फिर यहाँ कारखाने लगाए, जिन कारखानों से यहाँ की दौसा की मेहनत को पूरे विश्व में पहचान मिले, पूरे विश्व में उस माल की बिक्री हो। तो ऐसा एक मॉडल युवा विधायक मैं पूरे राजस्थान के लिए बनना चाहता हूं। और हमारी ये दौड़ सिर्फ दौसा तक नहीं है, पूरे पूर्वी राजस्थान तक जाएगी, पूरे Rajasthan tak जाएगी और मैं अपना पूरा जीवन इस काम में समर्पित करने के लिए तैयार हो गया हूँ।
मतदान की तारीख नज़दीक आ रही है, उससे पहले बड़े गहमा गहमी महासंग्राम देखने को मिलेगा। बड़े बड़े नेता यहाँ आएंगे, खुद मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा यहाँ आएंगे, सचिन पायलट एक बार फिर आ रहे हैं। क्या लगता है कि kirodilal meena भी यहाँ पर है, मुरारीलाल मीणा भी यहाँ पर है, बड़े बड़े नेताओं का जमावड़ा है, कैसे दिखते हैं इस पूरे बीच में अपने आप को?
इन बड़े बड़े नेताओं का आना कि सारे वरिष्ठ नेता एक सभी सीटों पे जिन पे चुनाव है उन सभी सीटों में से दौसा में ही सारे बड़े नेता आकर बैठे हैं, यही मेरी बात का प्रमाण है कि इस बार लग रहा है हमारी जो पानी बिजली रोजगार की जो गर्मी है वो इन नेताओं के पसीने छुड़ा चुकी है और इसलिए सारे नेता डर में दौसा में डेरा डाले बैठे हैं और ये हमारी सफल होने वाली सफलता का एक प्रतीकात्मक मुझे प्रतीक लग रहा है।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए। तो ये थे निर्दलीय उम्मीदवार विपिन गोयल, जो कह रहे हैं कि अब नेता नहीं, जनता के काम पे भी अब नेताओं को सोचना पड़ेगा। संदीप मीणा, दौसा, rajasthan tak.